जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RS news के एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आखिरकार जो चौथे टेस्ट मुकाबले का चौथा दिन खेला गया, तो आज चौथे दिन मैदान पर क्या क्या हुआ उसी के बारे में पूरी डिटेल जानकारी आपको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो आप सभी बिल्कुल बने रहिएगा अंत तक इस वीडियो में। और वहीं दोस्तों, अगर आप भी भारतीय टीम के बल्लेबाजों और गेंदबाजों को दुनिया के सबसे बेहतरीन बल्लेबाज और गेंदबाज मानते हो तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। और दोस्तों आज के इस वीडियो का लाइक टारगेट हमने रखा है बस मात्र 500 लाइक्स का, तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक करना। और अगर आप भी हमारे चैनल RS news पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को भी जरूर दबाइएगा, जिससे कि आपको cricket से जुड़ी तमाम जानकारियां और अपडेट सबसे पहले देखने के लिए मिलती रहे। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए बात करते हैं इस पूरी खबर के बारे में। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच फाइनल टेस्ट मुकाबला ब्रिस्बेन में खेला जा रहा है, जहां पर आज चौथे दिन का मुकाबला खेला गया। तो वहीं आज भारतीय टीम के गेंदबाजों ने शानदार प्रदर्शन कर कर दूसरी पारी में ऑस्ट्रेलिया की टीम की धज्जियां उड़ा दी और ऑस्ट्रेलिया की पूरी की पूरी टीम को 294 रनों के स्कोर पर ही आउट कर दिया। और ऐसे में भारत के आगे जीत के लिए ऑस्ट्रेलिया की टीम ने 327 रनों का लक्ष्य रखा है। तो वहीं हम आपको बताएं कि आज तीसरे दिन के मुकाबले में जब ओपनिंग करने के लिए ऑस्ट्रेलियाई टीम के दो बल्लेबाज मार्कस हैरिस और डेविड वार्नर मैदान पर उतरे थे, तो इन दोनों ने ही 80 से ज्यादा रनों की साझेदारी यहां पर की, जहां पर मार्कस हैरिस 38 रन बनाकर आउट हुए, तो वहीं डेविड वार्नर ने 48 रन बनाए। हालांकि मार्कस हैरिस का विकेट shardul ठाकुर ने 25वें ओवर में लिया, तो वहीं डेविड वार्नर का विकेट वॉशिंगटन सुंदर ने 26वें ओवर में लेकर भारतीय टीम को दो बड़ी सफलताएं दिलाई थी। तो वहीं फिर मैदान पर उतरे थे मार्नस लाबुशेन और स्टीव स्मिथ, जहां पर आज मार्नस लाबुशेन चौथे दिन तूफानी अंदाज में बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन उनका अहम विकेट मोहम्मद siraj लेने में कामयाब हुआ और यहां पर मार्नस लाबुशेन आज 25 रन बनाकर वापस पवेलियन लौटे। तो वहीं फिर मैदान पर उतरे मैथ्यू वेड, जहां पर मैथ्यू वेड को भी मोहम्मद siraj ने 0 रन के स्कोर पर ही आउट कर दिया। तो वहीं इसी तरह स्टीव स्मिथ का विकेट भी मोहम्मद siraj ने लिया, जहां पर स्टीव स्मिथ आज के इस मुकाबले में 55 रन बनाकर आउट हुए। तो वहीं फिर स्टीव स्मिथ के आउट होने के बाद मैदान पर उतरे कैमरन ग्रीन और टिम पेन, जहां पर दोनों ही बल्लेबाजों ने अर्धशतकीय साझेदारी तो करी, लेकिन यहां पर कैमरन ग्रीन shardul ठाकुर की एक गेंद पर rohit sharma के हाथों कैच आउट हो गए, जिसके चलते आज के इस मुकाबले में ग्रीन ने 37 रन बनाए। तो वहीं ऑस्ट्रेलियाई कप्तान टिम पेन ने आज 27 रन की पारी खेली। हालांकि आज के इस मुकाबले में नाबाद रहे पैट कमिंग्स, जिन्होंने 51 गेंदों का सामना करते हुए 28 रन बनाए और इसी तरह से पूरी ऑस्ट्रेलिया की टीम ऑल आउट हो गई 294 रनों पर। और अब ऐसे में भारतीय टीम को जीतने के लिए आज के इस मुकाबले में 327 रनों का टारगेट मिला है, जिसे अचीव करने के लिए भारतीय टीम को 327 रन अब बनाने होंगे। और आज चौथे दिन के मुकाबले के दौरान ब्रेक के बाद rohit sharma और शुभमन गिल मैदान पर उतर चुके हैं और जहां पर दोनों ही सदी हुई बल्लेबाजी करते हुए दिखाई दिए। तो ऐसे में दोस्तों अब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आज जो मोहम्मद siraj ने 5 विकेट हासिल किए उसके लिए आप उन्हें 10 में से कितना अंक देना चाहोगे और क्या चौथा ऐतिहासिक टेस्ट मुकाबला भारतीय टीम जीत पाएगी या फिर नहीं, ये भी आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। हमें उम्मीद है कि आपको दिखाई गई जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना, जिससे कि जो आगे की अपडेट होंगी वो आप सभी को सबसे पहले चैनल पर देखने के लिए मिलती रहे। तो मिलेंगे अगली एक और ऐसी जानकारी में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।